नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के मुख्य समाचारों में। दोस्तों, आज देश भर से कई बड़ी Breaking_News आ रही है, जिनमें बड़ी खबर है दोस्तों दिल्ली से। जी दोस्तों, दिल्ली में भारी विरोध प्रदर्शन, केंद्रीय गृह मंत्री ने बुलाई आपात बैठक, गृह मंत्री दे सकते हैं इस्तीफा। तो दिल्ली के अंदर प्रदर्शन पर आया ओवैसी का बड़ा बयान, कहा शर्म की बात है कि प्रधानमंत्री मोदी और अमित शाह की पुलिस कर रही है पथराव। तो वहीं पर दूसरी बड़ी खबर के अंदर आपको बताएँगे कि दिल्ली प्रदर्शन पर भारतीय जनता पार्टी के सांसद गौतम गंभीर ने कहा कि अगर कपिल मिश्रा ने भड़काऊ भाषण दिया है तो उन्हें जेल में डाल दिया जाए। जी दोस्तों, आपको पूरी खबर बताएँगे। उससे पहले दोस्तों, अगर आप देश के अंदर निष्पक्ष पत्रकारिता का समर्थन करते हो तो इस वीडियो को लाइक करें और लाल बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे देश के अंदर हमारे जैसे पत्रकार जो निष्पक्ष पत्रकारिता करते हैं उनका मनोबल बढ़े और वह देश के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा निष्पक्ष पत्रकारिता करके गरीब जनता की, किसान, छात्र, मजदूर सभी की आवाज़ बन सके। और दोस्तों, अगर आप दिल्ली के अंदर हो रहे प्रदर्शन पर भारतीय जनता पार्टी से अपील करना चाहते हैं, मोदी सरकार से अपील करना चाहते हैं कि सीएए वापस हो, तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करें। आज की पहली बड़ी खबर है दिल्ली से नागरिकता संशोधन बिल को लेकर। जी दोस्तों, दिल्ली में भारी विरोध प्रदर्शन, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने बुलाई आपात बैठक। तो वहीं पर दिल्ली प्रदर्शन पर आया ओवैसी का बड़ा बयान, कहा शर्म आनी चाहिए, प्रधानमंत्री मोदी और अमित शाह की पुलिस कर रही है पथराव। जी दोस्तों, एआईएमआईएम के प्रमुख असदुद्दीन ओवैसी ने संशोधित नागरिकता कानून को लेकर दिल्ली में हुए उग्र प्रदर्शनों की निंदा की और केंद्र में स्थिति को नियंत्रण करने के लिए कदम उठाने की अपील की। ओवैसी ने संशोधित नागरिकता कानून के खिलाफ सोमवार रात एक रैली को संबोधित करते हुए कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और गृह मंत्री अमित शाह, आपकी पुलिस, दिल्ली पुलिस दंगाइयों के साथ मिलकर पथराव कर रही है, हम इसकी निंदा करते हैं। उन्होंने कहा कि मोदी और अमित शाह को शर्म आनी चाहिए कि देश में ये हालात है और साथ ही दूसरे देश के राष्ट्राध्यक्ष भारत में आए हुए हैं, तो इस दौरान मोदी और शाह ने देश की छवि खराब कर दी है। उन्होंने साथ ही तेलंगाना के मुख्यमंत्री से एनपीआर पर रोक लगाने की मांग की। ओवैसी ने कहा कि दिल्ली के भारतीय जनता पार्टी के पूर्व विधायक के उकसावे की राजनीति के कारण ये सब हुआ है, अन्यथा दिल्ली के अंदर शांतिपूर्ण संशोधित नागरिकता कानून के खिलाफ विरोध प्रदर्शन चल रहे थे।
आज की अगली बड़ी खबर है भारतीय जनता पार्टी के सांसद गौतम गंभीर को लेकर। जी दोस्तों, दिल्ली प्रदर्शन पर भारतीय जनता पार्टी के सांसद गौतम गंभीर ने कहा कि अगर कपिल मिश्रा ने भड़काऊ भाषण दिया है तो उन्हें जेल में डाल दो। जी दोस्तों, नागरिकता संशोधन कानून मुद्दे पर हो रहे प्रदर्शनों के बीच देश की राजधानी में प्रदर्शन उग्र हो गए हैं और सोमवार को राजधानी के भजनपुरा, गोकुलपुरी, चांदबाग, मौजपुरा, जाफराबाद आदि इलाके में संशोधित नागरिकता कानून के खिलाफ विरोधी और समर्थक दोनों पक्ष आमने सामने आ गए। इससे सात लोगों को जान भी गंवानी पड़ी। और माना जा रहा है कि भारतीय जनता पार्टी के नेता कपिल मिश्रा की ओर से दिए गए भड़काऊ भाषण के कारण दिल्ली का यह हाल हुआ है। इस मामले पर कपिल मिश्रा पर दो केस दर्ज किए गए हैं और पूर्व क्रिकेटर व भारतीय जनता पार्टी के सांसद गौतम गंभीर ने इस मामले पर कड़ी प्रतिक्रिया दी। गंभीर ने तीखे लहजे में कहा कि कोई भी व्यक्ति हो, चाहे वह कपिल मिश्रा हो या फिर कोई और हो, चाहे वह किसी भी पार्टी से संबंध रखता हो, फौरन आरोपियों को जेल में डालो और उन्हें खुराक देनी चाहिए। गौरतलब है कि दिल्ली में नागरिकता संशोधन कानून के खिलाफ हो रहे प्रदर्शन के दौरान कपिल मिश्रा ने रास्ता खुलवाने के लिए बयान दिया था और जिसे लेकर समर्थक और विरोधी दोनों पक्ष सामने सामने आ गए। आपको बता दें दोस्तों कि पिछले दो से तीन दिनों में जाफराबाद मेट्रो स्टेशन के पास भारी विरोध प्रदर्शन चल रहे हैं।
Audio Jungle.
आज की अगली बड़ी खबर है उत्तर प्रदेश के पूर्व राज्यपाल अजीज कुरैशी को लेकर। जी दोस्तों, उत्तर प्रदेश के पूर्व राज्यपाल का आरोप, संशोधित नागरिकता कानून के विरोध प्रदर्शनों में पाक जिंदाबाद बोलने वाले भारतीय जनता पार्टी के लोग। जी दोस्तों, उत्तर प्रदेश के पूर्व राज्यपाल अजीज कुरैशी ने सोमवार को आरोप लगाया कि सरकार ने संशोधित नागरिकता कानून के खिलाफ प्रदर्शनों के दौरान साजिशन अपने लोग भेजकर पाक जिंदाबाद के नारे लगवाए और तोड़फोड़ करवाई। जी दोस्तों, उन्होंने आरोप लगाया कि हिंदुस्तान में मुसलमानों को शिकार बनाया जा रहा है और आरएसएस व भारतीय जनता पार्टी के दिल में मुसलमानों के लिए शैतानी योजना है। उन्होंने आगे कहा कि जिस तरह से हिटलर ने कैंप बनाए, उसी तरह से भारतीय जनता पार्टी डिटेंशन सेंटर बनवा रही है और ये भारतीय जनता पार्टी की मुल्क तोड़ने की राजनीति है और वो अपने कदम हिंदू राष्ट्र की तरफ बढ़ा रहे हैं।